भारत और चीन सीमा पर हुए विवाद में शहीद हुए जवानों के सहादत पर राश्च बंदन समीती द्वारा दीब जलाकर उन्हें भावभीनी सद्धानजली अर्पित की गई जिसके संबंद में राश्च बंदन समीती के अध्यक्ष विजय कुमार खेमका ने बताये कि 16 जून को गलवान घाटी में चीन के द्वारा किये गये कायराना हमले से आक्रोशित राश्च बंदन समीती के कारेकरताओं ने चीन के समानों के बहिशकार का निर्ड़ा लिया है और अमर शहीदों को दीब जिलाकर सद्धानजली दी है इस संबंद में गुरकपुन नियूस से बात करते हुए दुर्गेस, त्रिपार्टी और राश्च बंदन समीती के अध्यक्ष विजय कुमार खेमका ने कहा वीर सहीद अमर रहे चाइना था चाइना था पर ठास बाद ölब्स वीर सहीद अमर रहे त्रिया पैसलत ठेजड़ परत मता की पीर सही दमर रहें पीर सही दमर रहें परत मता की जै परत मता की जै चाहे ना होसमे आओ पॉसमे और शोसमे ओ पिर सही दमार रहें परत मता की जै बिर सही दमर रहें बीर सही दमर रहें पॉर्ध चाउड रहें अमर सहीदों का नाउं रहेगा चाइना मुर्दाबाद चाइना मुर्दाबाद चाइना मुर्दाबाद चलवा चाइना होसमे आओ बारत बीरों से ना तकराओ बारत बीरों से ना तकराओ चकारा बीर बचंगे आज राश्ट वंदन समिति ने गलवान घाटी में सहीद हुए जवानों को सधानली देर कर यहां पुशवाचन किया है साथ में समाज को एक संदेश देने का प्रयास किया है हमने एक मास्क बनाया है जिसपे लिखा है नो चीन और Don't buy चीनी प्रोड़ECTS यह मास्क लगा के हम समाज में जाएंगे और समाज को चीन को दोनों को बें संदेश देंगे कि जो करोना जैसी मँआरी जो चीन उसको भी भारती लड़क करके उसको भी समाव्ट करेंगे और यह जो चीन नापाग हरकते कर रहा है पर इसको भी बर्दास नहीं किया जागा हमारे स्थानिक घुश के जवाब देंगे इनी सब बातों को ले करके आज हम लोग नहीं पर कारिकरम किया है और में स्थानिकों को सद्लाली देते हुए चीन को यहां जन्वानस के माध्यम से एक संदेश देने कारी किया है बीजय लोग चाइना को उतपाद ना खरीदें लोग इसके लिए करकरम किया जा रहा है कोई अपील भारत है सोलह जून को गलवान घाटी में चीनी सेनकों दौरा जो कायरता पूर्ण हरकत की गई उसकी हम लोग घोर निंदा करते हैं हम लोगों ने यह मास्क बनाया है इसके दौ पराजीत यह करोना पूरे दुनिया में फैलाए गया है हर हम लोग चीनी उतपादों का वाइकाट करें चीनी उतपादों ना खरीदें ना उसको इसको इस्तेमाल करें